हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे केक बोर्ड। बिल्कुल ऐसा केक बोर्ड बनाने वाले हैं हम घर पे। ऐसा केक बोर्ड बनाने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, ये हमने केक बोर्ड बनाने के लिए ले लिया सामान जो जो हमें चाहिए। एक हम चाहिए गत्ते का टुकड़ा। आप किसी भी बॉक्स का गत्ता, जो गत्ते का बॉक्स होता है उसका टुकड़ा ले सकते हो। ये foil paper, पेंसिल, गोंद, कैंची, scissor जिसे हम बोलते हैं। ये हमने प्लेट ले ली है निशान लगाने के लिए। हम गोल अपना जो केक बोर्ड है वो बनाने वाले हैं। ये देखिए, यही गत्ता है जिस पर हम अच्छे गोल निशान लगा लेंगे। पहले हम रख लेंगे प्लेट इस पर सेंटर में। ये हमने जो foil paper लिया था उसके टुकड़े तोड़ काट कर रख दिए हमने। तो पेंसिल और गूंद भी हमारा है तैयार रखा है हमने। अब इसके ऊपर बीचों बीच हम सेंटर में रखेंगे प्लेट को उल्टा। पेंसिल से हम मार्क करेंगे इस पर। ये देखिए, ये एकदम गोल लगाया हमने निशान। अब हम एक एक इंच की जगह छोड़कर इसके ऊपर गत्ते पे हम कट लगा देंगे कैंची से, ताकि हमें काटने में आसानी हो एकदम। ऐसे कट लगाने से काटने में बहुत आसानी हो जाती है। देखिए, इसी तरह से हम चारों तरफ पेपर पे जो हमारा गत्ते का टुकड़ा है उस पर हम कट लगा देंगे। इसी तरह से हम पूरे गत्ते पे निशान लगाते जाना है, कट लगाते जाना है। ये केक बोर्ड बनाना बहुत ही आसान है घर पे। ये देखिए, और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में लिख के बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देखो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो भी नया वीडियो डालूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँच सके। ये देखिए, इसी तरह से हमने पूरे गत्ते के जो हमने केक बोर्ड बनाया उसके साइड में कट लगा दिए हैं कैंची से। अब हम साइड साइड से काट लेंगे।
हमें जैसे पेंसिल का निशान लगाया हुआ है उसके ऊपर ऊपर हमें कट करना है ताकि हमारा केक बोर्ड एकदम राउंड में कटे। हमें एकदम मार्केट जैसा केक बोर्ड बनाना है, तो हम धीरे धीरे अच्छे से कटिंग करेंगे इसकी। आप देखना एकदम तैयार होने के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये केक बोर्ड हमने घर पे बनाया है या मार्केट से लेके आए हैं बना हुआ। इतना अच्छा बनता है और बहुत ही कम टाइम में बनता है ये। अगर आप सब सामान रेडी कर लो, 5 मिनट में हमारा केक बोर्ड बनके तैयार हो जाता है। ये देखिए, ये हमने धीरे धीरे पूरा केक बोर्ड अपना कट कर लिया है साइड से, जो एक्स्ट्रा गत्ता था हमारा। ये देखिए एकदम अच्छे से गोल काट लिया हमने। ये हम साइड में डाल देंगे सारा कचरा जो निकला इसका, फालतू का जो गत्ते के टुकड़े थे। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे foil paper. पहले हम गूंद लगाने वाले हैं इस पर। आप कोई भी गम ले सकते हो, मैं जो फेविकोल वाला आता है वो ले रही हूँ। ये देखिए, अब हम गत्ते का टुकड़ा लेंगे, एक गत्ते का टुकड़ा लेके उससे हम पूरे केक बोर्ड के ऊपर ये गूंद लगा देंगे, ऐसे फैला देंगे गत्ते से। आप चाकू से, चम्मच से, गत्ते से कैसे भी कर सकते हो, हाथ से भी कर सकते हो, उंगली से। मैं गत्ते से कर रही हूँ क्योंकि मेरे हाथ ख़राब ना हो इसलिए। ये इसके ऊपर हम लगा देंगे foil paper जो हमने कट करके रखा हुआ है, कटिंग करके। ये देखिए, धीरे से ऊपर रखना है, चारों तरफ से हाथों से फैला देना है, बाहर की तरफ हमें हाथ खींचना है। ये देखिए, अब जो एक्स्ट्रा इसके ऊपर जो हमारा foil paper लगा हुआ है इसे हम कैंची से काट लेंगे। ये एकदम राउंड में हम अपना जो केक बोर्ड बनाया हम इसके साइड साइड से एकदम काट लेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हमें काटना है। ये देखिए, साइड साइड से हमने foil paper जो एक्स्ट्रा था काट दिया है।
हमें एकदम धीरे धीरे सावधानी से काटना है। अगर आपने थोड़ा भी खींच दिया तो वो foil paper ऊपर से भी निकल जाएगा, तो साइड से ऊपर से फट गया तो पूरा आपका cake board जो बनाया आपने पूरा ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमें धीरे धीरे कट करना है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा cake board, बिल्कुल लग रहा है जैसे हम मार्केट से लेके आए हैं। अभी हम दूसरी साइड में वैसे ही foil paper लगा देंगे, क्योंकि जब भी हम मार्केट से लेके आते हैं तो उसमें दोनों तरफ foil paper लगा होता है, इसलिए हम दोनों तरफ लगाने वाले हैं। तो वैसे अगर आप घर पे केक बनाने के लिए बना दे तो आप एक तरफ foil paper लगाओ तो भी चलता है, दोनों तरफ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हमें केक काटने के बाद तो इसे फेंक ही देना होता है, तो इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बिल्कुल जैसे मार्केट में cake board होता है, मिलता है हमें, लाते हैं तो हम तो उसके जैसा बना के दिखा रही हूँ, इसलिए मैं दोनों तरफ foil paper लगा रही हूँ। ये देखिए अच्छे से हमें दबा के इस पर हाथ फेरना है ताकि ये अंदर से अच्छे से चिपक जाए गत्ते के साथ foil paper. अब हमें क्या करना है, इसमें साइडों में गूंद लगा देना है थोड़ा थोड़ा, क्यों हम जो मार्केट से cake board लाते हैं उसमें साइड से गत्ता दिखता नहीं है, तो हम बिल्कुल वैसे ही बनाने वाले हैं, तो ये साइड से भी कवर हो जाना चाहिए। इसे घुमाते हुए हमें थोड़ा थोड़ा गम लगा देना है इस पर। ये देखिए मैं जब भी केक बनाती हूँ तो cake board घर पे ही बनाती हूँ, कि घर पे बहुत ही आसानी से और जल्दी बन जाता है, इसलिए मैं घर पे तैयार कर लेती हूँ इसे। ये देखिए इसे हमें अच्छे से प्रेस करना होता है साइड से, ताकि जो साइड में हमने गूंद लगाया है उस पर अच्छे से चिपक जाए। इसका जो एक्स्ट्रा foil paper है इसे भी हम कट कर देंगे। इसे हमें बहुत ही ध्यान से काटना होता है। इसी तरह से हमें धीरे धीरे कटिंग कर देना है इसे। ये देखिए आप ऐसे बना के देखिए, बहुत ही जल्दी बनता है। 5 से 6 मिनट में हमारा ये cake board बनकर तैयार हो जाता है। एकदम धीरे धीरे काटेंगे हम। ये देखिए ये एक्स्ट्रा जो है वो भी निकाल देंगे हम। ये देखिए इस साइड से देखिए बिल्कुल ही हमारा गत्ता नहीं दिख रहा है, एकदम अच्छे से कवर हो गया, गत्ता बिल्कुल नहीं दिख रहा अंदर से, पता ही नहीं चल रहा है हमने cake board गत्ते से बनाया है जैसे। ये देखिए ये हमारा cake board एकदम बनकर तैयार है। ये देखिए अब हम इसे रख देंगे धूप में थोड़ी देर के लिए। बहुत ही अच्छा बना है।